दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत हैं आपका एक पार फिर्ट से आपके अपने ही चैनल के रिक पॉली पर जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं शारुखान और गोविंदा की 90's की फिल्मों के बारे में यानि के साल 1990 से लेकर साल 1999 तक शारुखान और गोविंदा ने टोटल कितनी-कितनी फिल्मों में काम किया कितनी हिट रही, कितनी सूपर हिट रही और कितनी फिलॉप रही और साथ इसाथ आपको बताने वाला हूँ कि 90's में साल 1990 से लेकर साल 1999 तक शारुखान या गोविंदा किस ने किये सबसे ज्यादा हिट और सूपर हिट फिल्में तो इसी के बारे में हम बात करेंगे तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा तो चली दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले शारुखान के बारे में तो दोस्तो सबसे पहले मैं आपको बता दू कि साल 1990 और साल 1991 शारुखान के लिए बिल्कुल खाली था क्योंकि साल 1992 से अपने करियर की शुरुआत की थी शारुखान ने फिल्म दिवाना से तो साल 1992 से लेकर साल 1999 तक शारुखान ने टोटल 28 फिल्में की थी 1992 में शारुखान ने की थी दिवाना, चमतकार, राजु बन गया जंटलमेन और दिल आशना है दिवाना 7 करोल 75 लाग रुपे कमा कर सूपर हिट साबित हुई थी चमतकार 2 करोल 75 लाग रुपे कमा कर एवरेज हुई थी राजु बन गया जंटलमेन 5 करोल रुपे कमा कर एवरेज रही थी और दिल आशना है 1 करोल 25 लाग रुपे कमा कर फ्लॉप साबित हुई थी 1993 में शारुखान ने की थी डर, बाजीगर, माया मेम साब और किंग अंकल डर 10 करोल 75 लाग रुपे कमा कर ब्लॉप साबित हुई थी बाजीगर 7 करोल 75 लाग रुपे कमा कर सूपर हिट साबित हुई थी माया मेम साब 1,85,000,000,000 रुपे कमा कर फिलॉप हो गई थी और किंग अंकल एक करोड पैसाट लाख रुपे कमा कर फिलॉप हुई थी 1994 में शारुखान ने दो फिल्मे की थी अंजाम और कभी हां कभी ना अंजाम पाच करोड रुपे कमा कर फिलॉप हुई थी कभी हाँ कभी ना तीन करोड सतासी लाख रुपे कमा कर सेमी हिट साबित हुई थी 1995 में शारुखान ने की थी दिलवाले दुलहनिया ले जाएंगे करानर्जुन, रामजाने, तिरिमूर्ती, जमाना दिवाना, गुड़ू, ओ डालिंग ये हैं इंडिया दिलवाले दुलहनिया ले जाएंगे, तरे 5 करोड 20 लाख रुपे कमा कर आल टाइम ब्लोकबस्टर साबित हुई थी करानर्जुन, 25 करोड रुपे कमा कर ब्लोकबस्टर हुई थी रामजाने, 8 करोड 60 लाख रुपे कमा कर हिट साबित हुई थी तिरमोर्ती 8,57,00,000,000,000,000 रुपे कमा कर फ्लॉप हुई थी जमाना धिवाना 4,70,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 दिसास्टर हुई थी इंग्लिश बाबू देसी मैं 3.80.000.000 रुपे कमा कर flop साबित हुई थी 1997 में शारुखान ने की थी दिल तो पागल है परदेश, कोईला और येस बॉस दिल तो पागल है 35.00.000.000 रुपे कमा कर super hit साबित हुई थी परदेश 22.85.000.000 रुपे कमा कर hit साबित हुई थी कोईला 14.90.000.000 रुपे कमा कर flop हुई थी और येस बॉस 11.35.000.000 रुपे कमा कर above average हुई थी 1998 में शारुखान ने की थी कुछ-कुछ होता है दिल से और duplicate कुछ-कुछ होता है 46.90.000.000 रुपे कमा कर blockbuster साबित हुई थी दिल से 10.75.000.000 रुपे कमा कर flop हुई थी duplicate 10.20.000.000 रुपे कमा कर flop साबित हुई थी 1999 में शारुखान ने सिर्फ एक फिल्म में काम क्या था फिल्म का नाम था बादशा और बादशा फिल्म 14.90.000.000 रुपे कमा कर flop साबित हुई थी चले दोस्तों अब बात करते हैं गोविंदा के बारे में तो गोविंदा ने साल 1990 से लेकर साल 1999 तक टोटल 69 फिल्मों में काम किया था 59 फिल्म में की थी 90's में गोविंदा ने तो बात करेंगे सबसे पहले 1990 की तो गोविंदा ने 1990 में की थी सुवर्ग तकदीर का तमाशा, महसंगिराम, आवारगी, नयाखोन, इजददार, काली गंगा और अफमान की आग सुवर्ग 3,55,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, मान की आग एक करूल बीस लाख रुपे कमा कर फ्लॉप हुई थी 1991 में गोविंदा ने की थी हम कर्ज चुकाना है कौन करे कुर्बानी भावी और रईस जादा हम 9 करोल 25 लाख रुपे कमा कर सूपरिट सावित हुई थी कर्ज चुकाना है 3 करोड रुपे कमा कर ऐवरेज हुई थी कौन करे कुर्बानी डेल करोड रुपे कमा कर फ्लॉप हुई थी 1990 में गोविंदा ने की थी शोला और शबनम, जान से प्यारा, राधा का संगाम, जुल्म की हुकोमत, नाच गोविन्दा नाच और बाज शोला और शबनम 6 करोड रुपे कमा कर हिट साबित हुई थी जान से प्यारा धाई करोड रुपे कमा कर बिलो एवरेज रही थी रादा का संगाम धाई करोड रुपे कमा कर एवरेज रही थी जुल्म की हुकूमत 2,56,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, फिक्षा दो करोल 25 रुपे कमा कर एवरेज साबित हुई थी, मुकाबला 10 करोड रुपे कमा कर एवरेज हुई थी, जखमों का हिसाब 2 करोड रुपे कमा कर फलॉप हुई थी, आदमी खिलोना है राजा बाबो आठ करोड ते adaילas लाख रुपे कमा कर सुपर हिट साबित हुई थी दोलारा साड़ी 30 करोड रुपे कमा कर एवडरेज हुई थी प्रेमiin शक्ती एक करोड 22 लाख रुपे कमा कर फ्लॉप हुई थी खुद्दार 4,50,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, नमबर वन और गैंबलर आंदोलन 6 करोड रुपे कमा कर एवरेज साबित हुई थी, हद कड़ी 4 करोड 87 लाख रुपे कमा कर बिलो एवरेज साबित हुई थी, किस्मत 2 करोड 63 लाख रुपे कमा कर फ्लॉप हुई थी, कूली नमबर वन 12 करोड 55 लाख रुपे कमा कर सूपर हि पित सावित हुई थी चोटे सरकार तीन करोड नब्य लाग रूपे कमा कर फलॉप हुई थी माहीर ।ë 15 करोड रूपे कमा कर फलॉप हुई थी जोड़ार 80 लाग रूपे कमा कर डिसास्टर हुई थी 1997 में गोविंदा ने की थी हीरो नंबर वन दिवाना मस्ताना, बनार्सी बाबू, दो आखे बाराहात, लोहा और नसीब हीरो नंबर वन 17 करोड रुपे कमा कर सूपर हिट साबित हुई थी, दिवाना मस्ताना 13 करोड 60 लाख रुपे कमा कर हिट हुई थी, बनार्ची बाबू 5 करोड 60 लाख रुपे कमा कर फ्लॉप हुई थी, दो आखे 12 हात 2 करोड 40 लाख रुपे कमा कर फ्लॉप हुई थी, लोहा दो करोड तीस लाख रुपे कमा कर बिलो एवरेज रही थी नसीब डेल करोड रुपे कमा कर डिसास्टर हुई थी 1998 में गोविंदा ने की थी बड़े मिया छोटे मिया दूले राजा महराजा परदेशी बाबू और अचानक बड़े मिया छोटे मिया 19 करोड 20 लाख रुपे कमा कर हिट साबित हुई थी दूले राजा 12 करोड 75 लाख रुपे कमा कर हिट हुई थी महराजा 6 करोड 35 लाख रुपे कमा कर फ्लॉप हुई थी आंटी नमबर वन 5,35,000,000 कमा कर बिलो एवरेज रही थी पर्देसी बाबू 5,25,000,000,000 कमा कर फ्लॉप हुई थी अचानक 4,000,000,000 कमा कर फ्लॉप हुई थी 1999 में गोविंदा ने की थी हसी ना मांच जाएगी अनाडी नमबर वन हम तुम पर मरते हैं और राजा जी तो दोस्तो अब अगर बात करें हिट और सूपर हिट फिल्मों की तो किसके नामे ज्यादा हिट और सूपर हिट फिल्में तो चलिए देखते हैं और सबसे पहले बात करेंगे गोविंदा की, तो गोविंदा की टोटल 69 फिल्मों में साथ हिट फिल्में हैं, हसी ना मान जाएगी, दूले राजा, बड़े मिया, छोटे मिया, दिवाना मस्ताना, साजन चले ससुराल, शोला और शबनम और स्वर्ग, सूपर हिट चार फिल्म की, तो शारुखान की 28 फिल्में है, टोटल 90 फिल्में हैं, परदेश और राम जाने, सूपर हिट 3 फिल्में हैं, दिल तो पागल है, बाजीगर, दिवाना, बिलॉक बास्टर चार फिल्में हैं, कुछ-कुछ होता है, करानर जुन, दिलवाले, दुलानिया ले जाएंगे, और डर, सेमी हिट एक फिल्म है कभी हाँ कभी न तो दोस्तो ये रही 90's की परफार्मंस गोविंदा और शारुखान की अब आप खुदी अंदाजा लगा लो कि इसमें कौन है ज्यादा बड़ा सुपरिस्टार गोविंदा या फिर शारुखान दोस्तो उम्मीर करता हूँ आपको ये वीडियो पसन आया होगा, थैंक यू